जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक और नई वीडियो में। दोस्तों जो डिस्प्ले पर आप ये नोटिफिकेशन देख रहे हो ये आपका है थर्टी नाइन गोरखा ट्रेनिंग सेंटर, जो कि आपका वाराणसी कैंट में है। दोस्तों यहाँ पर आपकी अग्निवीर की दोस्तों ये भर्ती है, रिलेशन भर्ती है थर्टी नाइन Gorkha Training Centre में, जो कि आपकी पाँच फरवरी को यहाँ पर दोस्तों आपकी कंडक्ट होगी। पाँच फरवरी दोस्तों आपकी यहाँ पर ये भर्ती होगी आपकी thirty nine Gorkha training centre में वाराणसी कैंट में। तो यहाँ पर आपको बता देता हूँ कि दोस्तों पहले तो यहाँ पर इन्होंने ऊपर वार्निंग दी हुई है कि यहाँ पर कोई भी दोस्तों आपको जैसे कोई दलाल मिलता है भर्ती करवा देंगे इस प्रकार से, ऐसी कोई भी यहाँ पर प्रक्रिया नहीं चलने की है, बिल्कुल निष्पक्ष भर्ती होगी इस प्रकार से यहाँ पर इन्होंने चेतावनी के रूप में यहाँ पर लिखा हुआ है आपको नोटिफिकेशन में पहले। उसके बाद बात करते हैं दोस्तों यहाँ आपके thirty nine Gorkha training centre में दोस्तों आपकी भर्ती होगी, जो अब आपकी रिक्रूटमेंट होगी अग्निवीर के तहत होगी, जिसमें कि आपकी यहाँ पर जो ये भर्ती है uhq यानी कि यूनिट हेडक्वार्टर कोटा के दोस्तों बेस पर भर्ती होगी। सोल्जर जीडी की दोस्तों यहाँ पर भर्ती है इंडियन डोमिसाइल गोरखा, दोस्तों कृपया से ध्यान से सुन लेना, इंडियाज गो डोमिसाइल गोरखा यानी कि जो गोरखा है दोस्तों उनके पास डोमिसाइल सर्टिफिकेट होना चाहिए, वो भी इंडिया का इंडियन डोमिसाइल सर्टिफिकेट। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपकी सोल्जर जीडी की है, सोल्जर ट्रेडमैन में, सोल्जर ट्रेडमैन में आपकी म्यूजिशियन के लिए भी दोस्तों भर्ती है और अग्निवीर क्लर्क यानी कि सोल्जर क्लर्क की दोस्तों यहाँ पर भर्ती है, जो कि आपकी पाँच फरवरी को दोस्तों यहाँ पर कंडक्ट की जाएगी। जो आपके यहाँ पर शेड्यूल होगा कुछ इस प्रकार से होगा कि पहले दोस्तों आपके यहाँ पर स्क्रीनिंग होगी आपकी अग्निवीर जनरल ड्यूटी की, ट्रेड्समैन की एंड क्लर्क की दोस्तों। लेकिन ध्यान रखना कि आपका जो डोमिसाइल होगा वो इंडियन डोमिसाइल होगा। दोस्तों पाँच फरवरी को आपके रैली कंडक्ट हो जाएगी, पाँच तारीख को आपका पीएफटी होगा, पीएमटी होगा, आपके डॉक्यूमेंट्स चेक होंगे। उसके बाद दोस्तों छः तारीख को और सात तारीख को आपके जितने बच्चे पास होंगे पीएफटी और पीएमटी में, यानी पीएफटी का मतलब दोस्तों होता है आपका फिजिकल फिटनेस टेस्ट, यानी कि जिसमें आपकी रनिंग होती है सोलह सौ मीटर की, और पीएमटी में होता है दोस्तों आपका मेजरमेंट, यानी कि आपकी हाइट, चेस्ट, वेट, आपकी यह सब उसमें नापतोल की जाती है। फिर बात करते हैं नेक्स्ट डे की, यानी कि आपकी छः से छः और सात फरवरी को यहाँ पर आपके बच्चों जितने भी बच्चे हैं उन सभी के बच्चों को आपके डॉक्यूमेंट चेक होंगे। उसके बाद आपको डॉक्यूमेंट कंप्लीट डॉक्यूमेंट होने के बाद आपके R M D S number दे दिया जाएगा, रोल नंबर जो आपको कैंडिडेट को दे दिया जाएगा, जो बच्चे पास हो गए आपके फिजिकल फिटनेस टेस्ट में और मेजरमेंट टेस्ट में जो क्वालिफाई कर देंगे। उसके बाद दोस्तों आठ तारीख को आपका एप्टीट्यूड टेस्ट होगा म्यूजिशियन वालों का दोस्तों, जो बच्चे पहले P M T P F T पास होंगे, उसके बाद आपका एप्टीट्यूड टेस्ट होगा। उसके बाद जो पास करते हैं आपकी नौ फरवरी को दोस्तों आपका मेडिकल एग्जाम होगा। लेकिन नौ फरवरी दोस्तों आपको पहले भी हो सकता है जिस जिस बच्चे को यहाँ पर R M D S number मिल जाएगा उस हिसाब से जैसे आठ को भी यहाँ पर आपका मेडिकल हो सकता है। उसके बाद मेडिकल होगा आपका नौ फरवरी का, ज़्यादातर बच्चों को नौ फरवरी की डेट दी जाएगी यहाँ पर। उसके बाद जो नेक्स्ट होगी आपकी प्रक्रिया फाइनल डॉक्यूमेंट चेकिंग हो जाएगी दोस्तों, आपको बीस से इक्कीस फरवरी तक आपके यहाँ पर कंप्लीट हो जाएंगे सभी बच्चों के जितने भी डॉक्यूमेंट चेक है सब कुछ आपको कंप्लीट हो जाएगा। अगर किसी बच्चे को कुछ डॉक्यूमेंट रह जाता है तो वो बाद में भी लाकर दे सकता है। उसके बाद जो आपका यहाँ पर इशू होगा वो होगा आपका एडमिट कार्ड, जो कि आपका रिटन एग्जाम के लिए होगा। वो आपका दोस्तों यहाँ पर नौ मार्च को लिखा हुआ है, आपको आठ से नौ मार्च को आपको कॉन्टैक्ट करना होगा वहाँ पर अपने सेंटर में। लेकिन नौ मार्च से दोस्तों आपको डेट बता दी जाएगी। उससे पहले अगर आपको आएगा तो आपके जो कॉन्टैक्ट होगा उस पर दोस्तों यहाँ पर एसएमएस आ जाएगा कि आपका जो एडमिट कार्ड है वो उस डेट को आपको इशू होगा, सेंटर से तो जाकर आप ले सकते हो। वैसे नौ तारीख को दोस्तों मेनली यहाँ पर बताया हुआ क्योंकि दस मार्च को तो आपको यहाँ पर रिटन एग्जाम ही है। दोस्तों आपको बता दूँ सभी जितने भी सेंटर हैं उन सभी सेंटर का आपका एक दिन ही आपका एग्ज़ाम होता है, जो कि इस बार है आपका दस मार्च का। जितने भी अभी तक सेंटर के फिजिकल फिटनेस टेस्ट यानी कंप्लीट हो चुके हैं आपका सब चीज़ पी एम टी पी एफ टी सब कुछ डॉक्यूमेंट, यानी कि जो बच्चे ग्राउंड फिट है उन सभी का दोस्तों दस मार्च को यहाँ पर आपका आर्मी का एग्ज़ाम होगा। तो दोस्तों अपने सभी डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट करके यहाँ पर ले जा सकते हो। और दोस्तों आपको बता देता हूँ कि यहाँ पर स्पोर्ट्समैन की भर्ती आ चुकी है राजरीफ सेंटर में, जाकर हमारे टेलीग्राम चैनल पर से ही आप नोटिफिकेशन देख सकते हो। और दोस्तों बीएससी की भी भर्ती यहाँ पर आ चुकी है, जिसका हमने नोटिफिकेशन अपने टेलीग्राम चैनल पर डाल दिया है, अपलोड कर दिया है। टेलीग्राम चैनल अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, लिंक पर क्लिक करके आप हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो सकते हो, जहाँ पर कि आपको अपडेट मिलती रहती है आने वाली नई भर्तियों का। और जिस भाई ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया अपना यूट्यूब चैनल, तो जाकर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को ऑल पर जाकर सेट कर लेना ताकि आपको सभी भर्ती की अपडेट यहाँ पर मिलती रहे। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं हम आपसे फिर किसी और चैनल अपडेट में।